जय श्री राम। बहुत स्वागत आपका आपके अपने बेहद खास कार्यक्रम मानस ज्योतिष ज्ञान में। मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। तो मेरे mithun rashi के प्यारे जातक जातिका, आने वाला है जून का मंथ और हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको जून महीने में किस प्रकार की परिस्थिति का सामना करना पड़ेगा, क्या अच्छा है और क्या बुरा है। जैसा कि आपके बारे में हमने विस्तृत जानकारी, mithun rashi की एक विस्तृत जानकारी हमने बनाया था जो हमारे चैनल, हमारे फेसबुक सब पर पड़ा हुआ है। आप लोगों ने इतना उसको सपोर्ट किया है और आप लोगों ने देखा, आप सबने उसमें कमेंट भी किया कि साहब जो कुछ बताया गया है वो शत प्रतिशत सत्य है। मैं समझ सकता हूं कि शायद इससे बड़ा मेरे लिए कुछ कोई खुशी की बात नहीं हो सकती है। आप लोग मेरे लिए परिवार की तरह हैं। प्रत्येक जानकारी आप तक पहुंचाना मेरा परम धर्म है और मैं अपने कार्य को कर रहा हूं। आप लोग मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, शेयर करते हैं, फॉलो करते हैं, तो मुझे लगता है और कितनी अच्छी जानकारी आपके लिए लेकर के जाऊं और आपको दे दूं, वो मेरे लिए सबसे कम होगा। तो चलिए आज बात करते हैं जून के महीने के बारे में, लेकिन उससे पहले कुछ आपकी विशेषताओं के बारे में हम जरूर बात कर लेंगे। जिस प्रकार हम हर राशिफल में कुछ खास लेकर के आते हैं, तो इस बार के राशिफल में यह खास पिटारा आपके लिए है जो आपके जीवन में परिवर्तन लेकर के आने वाला है, जो आपके जीवन में बेहतर है। एक तो सबसे पहले mithun rashi का जो मैंने, मैं शायद अच्छा ही कहूंगा कि किसी से दुश्मनी नहीं रखना चाहते हैं, आप अपने काम से काम रखते हैं, मेहनत खूब करते हैं, बट क्योंकि टेंथ हाउस की और आपके राशि की शत्रुता है, टेंथ हाउस जुपिटर का है, आपकी राशि के स्वामी बुध हैं, तो ऐसे कंडीशन में कार्य के क्षेत्र में हमेशा दुश्मन लोग मिलते हैं, शत्रु लोग मिलते हैं, वैमनस्य जरूर करते हैं और कार्य में बहुत अप एंड डाउन्स आपको देखने पड़ते हैं। जीवन में स्थिरता प्राप्त कर पाना थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन एक आपकी कमी भी है, मैं देखो बिल्कुल स्पष्ट कहूंगा, मैं यहां जो कुछ कहने के लिए आया हूं, मैं आपको जो अच्छा लगे वही नहीं कहूंगा, जो आपके लिए सत्यता है वो कहूंगा, और मैं हमेशा यही करता हूं। हमेशा स्त्री है तो पुरुष और पुरुष है तो स्त्री, इनमें बड़ी आसक्ति होती है। हमेशा स्त्री और पुरुष, मतलब लड़का है तो लड़की की तरफ बहुत आकर्षण होता है। एक होता है कि हम अपने ऊपर कंट्रोल रख पाते हैं, एक होता है कि हमेशा एक आसक्ति सी बनी रहती है। तो mithun rashi की कहीं ना कहीं जो स्त्री है तो पुरुष और पुरुष है तो स्त्री की तरफ जो आसक्ति है वो अधिकतम देखने को मिली है। अच्छा, दूसरी पीड़ा आपको सबसे ज्यादा क्या रहती है? सरकारी क्षेत्र की तरफ से बड़ी पीड़ा मैंने mithun rashi को देखी है। सरकारी क्षेत्र में कोई भी काम होगा, इवन जो बच्चे गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं, स्पेशली mithun rashi के हैं, मैंने उनको देखा है कि यदि सबको सफलता दो बार में मिल जाएगी तो आपको दस बार उसके लिए प्रयास करना पड़ेगा और कई बार तो अंतोगत्वा सफलता नहीं प्राप्त होती है, निराश हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में mithun rashi को मैंने सरकारी क्षेत्र से पीड़ित और स्त्री पुरुष पर ज्यादा आकर्षण और उनकी तरफ से ज्यादा पीड़ा भी मैंने देखा है, धोखा भी अधिकतम mithun rashi को ही खाना पड़ता है। तो चलिए, ये सब तो बहुत बड़ी बातें हैं, इस पर कभी फिर चर्चा करेंगे समय निकाल करके। जून के महीने पर हम चर्चा कर लेते हैं किस प्रकार आपका व्यतीत होने वाला है। तो साहब, जून में आपके राशि स्वामी बुध स्वयं स्टार्टिंग में सात तारीख तक इलेवेंथ हाउस में गोचर करेंगे। सात से लेकर के और चौबीस तारीख तक ट्वेल्थ हाउस में गोचर करेंगे। Then वो जाकर के आपकी राशि में चौबीस तारीख को आपकी राशि में गोचर करने आएंगे। शनि नाइन्थ हाउस के अंतर्गत गोचर करेंगे, मंगल और शुक्र सेकंड हाउस में जाकर के गोचर करेंगे। बुध और बृहस्पति और राहु स्टार्टिंग में आपके गोचर करने वाले हैं इलेवेंथ हाउस के अंतर्गत। तो इस माह जीवन में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन होने जा रहा है और वो महत्वपूर्ण परिवर्तन है धन को लेकर के, वो महत्वपूर्ण है परिवर्तन है घर की परिस्थिति को लेकर के। इस महीने आपकी राशि में बनने जा रहा है लक्ष्मी योग। बहुत कम ऐसा समय होता है जब हमारी राशि में लक्ष्मी नामक योग तैयार होता है। और ज्योतिष शास्त्र का यह नियम है कि जब चंद्रमा के घर में शुक्र जाकर के विराजमान हो और वो भी सेवंथ फिफ्थ हाउस के स्वामी शुक्र होकर के और सेकंड हाउस में चंद्रमा की कर्क राशि में जाकर के विराजमान हो, तो ऐसी परिस्थिति के अंतर्गत बनता है लक्ष्मी योग। तो इस माह लक्ष्मी जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बरसने जा रही है। कुल मिलाकर के आर्थिक दृष्टिकोण से अगर देखा जाए तो ये माह आपके लिए बहुत शानदार रहने वाला है। परमात्मा कृपा करें आपकी आर्थिक परिस्थिति अच्छी हो, ये मैं चाहता हूं। लेकिन साथ में दो तीन चीजें और भी जो मैं इस राशि में देख पा रहा हूं। एक तो राशि स्वामी का इलेवेंथ हाउस में जाकर के गोचर करना। राशि स्वामी अगर इलेवेंथ हाउस के अंतर्गत जाकर के गोचर करेंगे, इसका तात्पर्य यह है कि हम स्टार्टिंग जो हमारा होगा, स्पेशली सात तारीख तक का जो समय होगा, वो आपके लिए बहुत बेहतरीन रहने वाला है। लेकिन जब ट्वेल्थ हाउस में राशि स्वामी जाकर के गोचर करेंगे, ये तारीख सात से चौबीस तक होगा। इस समय में विदेश यात्रा के लिए समय अच्छा होगा, कोर्ट कचहरी संबंधित मामलों मामले आपके पक्ष में आएंगे। लेकिन साहब स्वास्थ्य को लेकर के परिस्थितियां अच्छी नहीं होंगी, प्रॉब्लम्स काफी सारी फेस करनी पड़ेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन चौबीस के बाद जैसे ही बुध अपनी राशि में आएंगे तो मास का जो अंत समय है वो बड़ा शानदार निकलने वाला है। और माह के अंत में अगर देखा जाए तो व्यापार में नए आयाम को आप छूने वाले हैं और छूने वाली हैं, जिंदगी में खूब तरक्की करने वाले हैं, अच्छे लोगों से मुलाकात होने वाली है। तो शास्त्र कहता है कि अंत भला तो सब भला। अगर अंतिम समय अच्छा हो तो जीवन में समझिए सब कुछ अच्छा है। It means कि इस माह का जो अंत है 24 तारीख के बाद का, वो आपके लिए बहुत जबरदस्त व्यतीत होने वाला है। तो स्टार्टिंग टाइम में आए हुए स्ट्रगल से चिंता ना करते हुए मेहनत करते जाइए, हारिए न हिम्मत बिसारिए न राम को। साथ में रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे आपके साथ लाइव आता हूं, तो मेरे साथ लाइव जुड़िए और लाइव में फ्री ऑफ कॉस्ट बात कीजिए। पहले और बाद में बात करना चाहते हैं तो कॉल अपॉइंटमेंट लेकर के आप विस्तार से बात कर सकते हैं। आप जानते हैं छोटे समय में बहुत कुछ दे पाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए आप बात करके अन्य जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब इस कार्यक्रम को यहां पर विराम देता हूं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।